Radhe Radhe friends, I hope आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं रहें लाइफ में। आप अभी मेरे इस चैनल पर आए हैं ये वीडियो देखने के लिए, तो ये तो पता चल गया है कि आप जो है YouTube channel बनाना चाहते हैं और YouTube channel पे आप लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं, ठीक है। सॉरी ये वॉइस को आप थोड़ा सा इग्नोर करिएगा। तो फिर क्या है ना कि देखिए YouTube channel आपको बनाना है 2024 में, आपको सबको पता ही है कि भी आजकल बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, YouTube पे नए-नए लोग आ चुके हैं और बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप नहीं ट्राई करें, अगर आप मेहनत करेंगे और सिस्टमेटिक करेंगे तो कोई भी चीज़ में इंसान आगे बढ़ता ही है। आपको कांस्टेंट रील्स सॉरी वीडियोस बनानी है। तो अभी मैंने कुछ पॉइंट्स नोट किए हैं कि आपको जो है 2024 इस साल में YouTube channel आपको कैसे बना करके कैसे आगे बढ़ना है। सबसे पहली बात तो ये है कि आप जब भी YouTube channel बनाते हैं तो आपको सबसे पहले कैटेगरी जो है वो आपको सेलेक्ट करनी होती है। जैसे कि आप एंटरटेन का वीडियो बनाते हैं, अगर कॉमेडी वगैरह का बनाते हैं या डेली का वीलॉग बनाते हैं या कुछ टीचिंग बनाते हैं, टेक्निकल वीडियोस, तो आप एक कैटेगरी पहले फिक्स कर लो। क्योंकि मैंने लास्ट एक साल में है ना दो तीन कैटेगरियां सेलेक्ट करी, मैं थोड़े से मिक्स कंटेंट बनाते गई। क्यों आपको पता है, क्योंकि तब मुझे कुछ आइडिया नहीं था। अभी एक सालों में आप देख सकते हैं कि मेरे चैनल पे कुछ 4600 सब्सक्राइबर्स हैं। तो आपको सबसे पहले जो है ना एक कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आप किचन का करते हैं, सॉरी कुकिंग का करते हैं तो आप उसका बनाइए, या वीलॉग डेली का बनाइए। बहुत से लोग डेली वीलॉग भी बनाते हैं, ठीक है। तो आप कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद में आप रोज है ना एक या तीन शॉर्ट्स, मैक्सिमम तीन शॉर्ट्स आप डेली डालिए। आप जब भी छोटे छोटे वीडियो शॉर्ट्स क्रिएट करेंगे ना ट्रेंडिंग गानों को यूज करके, तो आपको सब्सक्राइबर बहुत जल्दी गेन हो जाएंगे। YouTube पे काम करने के लिए, सक्सेस होने के लिए आप सभी को पता ही है कि हमें एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच our जो है पिछले एक साल मतलब 365 डेज में हमें कंप्लीट करना होता है, या फिर एक हज़ार सब्सक्राइबर और 10 लाख आपको जो है, 10 लाख नहीं सॉरी 100 लाख, मतलब कि आपको 10 बिलियन जो है कंप्लीट करने होते हैं व्यूज लास्ट 90 डेज में। तो ये दोनों ही क्राइटेरिया, 1000 सब्सक्राइबर आपको है ना शॉर्ट से बहुत जल्दी ही आप गेन कर लेंगे, लेकिन आपको जो ये 4000 घंटे का वॉच our है और जो आ, मतलब आपको 100 लाख का जो व्यू चाहिए वो जो है बहुत टफ होता है, या आपकी कभी कोई वीडियो वायरल हो जाए वो 90 डेज में, और जो 4000 घंटे का वॉच our होता है वो आपको लास्ट 365 डेज में 365 मतलब एक साल में कंप्लीट करना होता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आप, आप बिलीव नहीं करेंगे, मुझे तो एक साल लग गया ये पता चलने के लिए कि जो वॉच our होता है ना वो लंबे वीडियो से कंप्लीट होता है, और लंबे वीडियो का ही वॉच our actually count होता है, शॉर्ट्स का वॉच our नहीं काउंट होता है, क्योंकि ज्यादा करके शॉर्ट्स जो होते हैं ना वो शॉर्ट्स फीड में जा करके हमें व्यू आता है, अच्छा खासा व्यू आ सकता आता है, आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं। तो शुरू शुरू में आपको YouTube में ग्रो करने के लिए एक कैटेगरी सेलेक्ट करनी है और उसी के कैटेगरी से आप जिस विषय का भी आप बना रहे हैं कैटेगरी, आप उसी के रिलेटेड है ना रोज वीडियो डालिए। रोज आप है ना हफ्ते में अगर आप एक long video डाल रहे हैं तो रोज आप दो से तीन शॉर्ट, दो से तीन नहीं तो कम से कम एक शॉर्ट्स आप जो एक फिक्स टाइम पे आप जो है अपलोड करेंगे। तो अगर डेली आप एक कॉन्स्टेंटली एक वीडियो अगर डालते हैं ना तो आप धीरे धीरे आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ने लगेंगे। और मैं आपको ये श्योरिटी दे सकती हूँ कि जो मेरा एक हजार सब्सक्राइबर है ना वो सिर्फ दो महीने में ही हो गया था। वॉच our के लिए मुझे पता चला कि नहीं long video डालना जरूरी है, तभी लास्ट वन मंथ से मैंने long video डालना शुरू किया है। तो प्लीज आप लोग भी ये गलती नहीं करिएगा, शॉर्ट्स आप बनाइए ज्यादा से ज्यादा जिससे आपको सब्सक्राइबर्स आपके बढ़ेंगे। long video आप बनाइए जिससे कि long video से आपको जो है वॉच our complete होगा। और एक दूसरा और तरीका है जो कि पिछले बारह तेरह दिनों से मैंने किया ट्राई कि मेरा वॉच our और कैसे बढ़ सकता है। एक दूसरा ये तरीका है कि आप है ना लाइव जाइए, लेकिन लाइव अभी आप नए नए जब चैनल बनाएंगे तो लाइव का ऑप्शन आपको एनेबल नहीं होगा। जब आपके सब्सक्राइबर क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा तो कुछ टाइम के बाद आपको लाइव ऑप्शन भी एक्टिव हो जाएगा। पचास या सौ पे लाइव ऑप्शन आ जा इनेबल हो जाता है। मुझे एग्जैक्टली श्योर नहीं है क्योंकि मेरा बहुत पहले ही लाइव ऑप्शन इनेबल हो गया था, तो अभी मुझे नहीं याद है। लेकिन हाँ, आप जैसे ही आप एलिजिबल होंगे तो आप जब लाइव आना शुरू करेंगे, लाइव में लोगों से जुड़ेंगे तो उसका वॉच our भी कंप्लीट मतलब ऐड होता है वॉच our में, और एक तो long video में। तो आप है ना ये सब करिए। और दूसरी बात यह है कि बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि जब हम कैमरे के सामने आते हैं तो फिर हम हमें बोलना आम होता है तो हम बोल देते हैं इमली, जो कि हमें उस आम के बारे में पूरी तरह से सब कुछ पता होता है। लेकिन जब हम कैमरे के सामने आते हैं ना तो हम नहीं बोल पाते हैं, हम हिचकिचाने लगते हैं कि अब क्या करें। देखिए धीरे धीरे जब आप शुरुआत करेंगे, आप आपके कैमरे में, जो कि मेरे साथ भी हुआ था, आप बिलीव नहीं करेंगे, आज से एक साल पहले जब मैं वीडियो बनाना शुरू की, शूट की, तो मुझे ऐसा लगता था यार मैं क्या कर सकती हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती। मैं मैं कैमरा ऑन करती थी कोई वीडियो शूट करने के लिए तो मेरी <laughs> आवाज ही नहीं निकलती थी, अटक जाती थी। तो ये ना हर किसी के साथ होता है। आप लोगों में से जिसको भी कैमरे का मतलब कैमरे से बात करना बहुत टफ होता है, जिनको हैबिट नहीं है, लेकिन हाँ एक बार आप है ना ये करना शुरू करेंगे, मैं तो आपको यही कहूंगी जो मैंने ट्रिक अपनाई थी वो क्या थी आपको पता है कि मैंने ना शुरू शुरू में तीन चार दिन किसी को नहीं बोलती थी, मैं अकेले बेडरूम में बैठ करके आ, कुछ रील्स बनाती थी, रील्स में जा करके अपने आप से बातें करना, या फिर आप मिरर ले लीजिए, मिरर में आप अपने आप से बातें करिए। शुरू शुरू में आपको दस पंद्रह दिन ऐसा लगेगा कि मैं नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा, वो ज्यादा से ज्यादा दो चार दिन में ही होगा। आप अगर डेली प्रैक्टिस करेंगे तो आप कैमरे में बोलना सीख जाएंगे और आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो बढ़ जाएगा। जैसे कि आज अभी long video में आज शूट कर रही हूँ, इसके पहले भी मैंने दो तीन बार long video शूट किया था, तो उतना ज़्यादा नहीं, बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि पहले से मैं अब काफ़ी कॉन्फिडेंट हो गई हूँ कैमरे के सामने बात करने के लिए। और कुछ चीज़ें और है, मैंने कुछ चीज़ें नोट की है जो कि मैं आपको बताऊंगी। आप लोग मेरे ना पूरे वीडियो देखिए तो ही आप लोगों को हेल्प हो पाएगी। मैं किसी की सुनी सुनाई बातें नहीं बता रही हूँ डियर, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। इसलिए नहीं कि आप मेरी पूरी वीडियो देखिए, बट पूरी वीडियो देखिए आप तो ही आपका फायदा होगा। तो मैंने कुछ नोट्स बनाए हैं, देखिए आपको है ना एक हजार सब्सक्राइबर पूरा करने के लिए शॉर्ट्स सबसे ज्यादा हेल्पफुल होगा, जो कि मुझे किया और बाकी लोगों को भी जो है ना शॉर्ट्स से जो है जल्दी सब्सक्राइबर्स गेन होते हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे, मुझे लास्ट वन मंथ में नौ सौ पच्चीस सब्सक्राइबर शॉर्ट्स से ही मिले हुए हैं। मैं आपको उसका स्क्रीनशॉट लेके प्रूफ दिखा सकती हूँ। अभी मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है, नहीं तो मैं ऐड कर देती, बट मैं बाद में भी ऐड करने की कोशिश करूंगी अगर हो पाया तो। और है ना, आप लंबी वीडियो को एडिटिंग करने के लिए जो है क्या करना है, आपको इनशॉट ऐप यूज करना है, जो मैं यूज करती हूँ, बहुत ही ईजी है। अगर आपको कैसे एडिट करना है और कैसे थंबनेल बनाना है तो मुझे बताइएगा, कमेंट करिएगा, मैं आपको पक्का बताऊंगी कि आपको थंबनेल कैसे बनाना है। देखिए, एक तो शॉर्ट्स बनाना है सब्सक्राइबर्स गेन करने के लिए और लंबी वीडियो बनानी है। लंबी मतलब बहुत ज्यादा लंबी मत बनाइए, पांच से दस मिनट का लंबा वीडियो आप बना सकते हैं। ठीक है, मैं सॉरी, मैं कैमरा माइक चेक कर रही थी वर्क कर रहा है कि नहीं। ठीक है, तो एक तो सब्सक्राइबर का क्राइटेरिया के लिए शॉर्ट्स बनाने हैं आपको, दूसरा वॉच our के लिए आपको लंबी वीडियो बनाने हैं, और जब आप एलिजिबल हो जाएंगे लाइव के लिए तो आप जो है लाइव भी करिए। देखिए, मुझे बहुत ज्यादा अच्छी एडिटिंग नहीं आती, बट मैंने फिर भी मेरी वीडियो में एडिटिंग की हुई है, अभी मैं सीख रही हूँ। तो सीखने वाले से अगर आप सीखते हैं ना तो आपको बहुत जल्दी ही सक्सेस मिलेगा, <laughs> अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। ठीक है, फिर आपको क्या करना है ना कि आप जो भी लंबी वीडियो बनाते हैं ना, जिस भी कैटेगरी की लंबी वीडियो पांच से दस मिनट का शुरुआत में बनाइए, उसमें थोड़ा सा सस्पेंस रखिए। जैसे कि हम कोई भी है ना सीरियल देखते हैं या मूवी देखते हैं तो उसका क्लाइमेक्स देखने के लिए हम रुके रहते हैं कि हाँ ये स्टोरी ऐसी है तो एंड में इसका क्या होगा। तो आप जो कोई भी वीडियो बनाते हैं उसमें थोड़ा सा सस्पेंस रखिए, जिससे कि आपकी वीडियो पांच या दस मिनट की हो तो आपकी पांच दस मिनट की वीडियो जो भी ऑडियंस देखते हैं वो पूरा देखें। ठीक है, तो लंबी वीडियो में ऐसा करिए, पांच दस मिनट की वीडियोस बनाइए। और दूसरी बात यह है कि एडिटिंग के लिए, लंबी वीडियो की एडिटिंग के लिए ना आप है ना इन शॉर्ट यूज कर सकते हैं, वी एन यूज कर सकते हैं, वी एन ऐप, या फिर है ना काइन मास्टर, ऐसे बहुत सारे ऐप हैं। लेकिन अभी फिलहाल में मैं इन शॉर्ट ऐप यूज करती हूँ, जिसमें कि आपको है ना म्यूजिक भी मिलेगा, आप ऐड कर सकते हैं और वॉइस ओवर कर सकते हैं उसके ऊपर। इस तरीके से आप इस तरह की वीडियोस बना सकते हैं। तो एंड में मैं यही कहूंगी कि मैं इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती हूँ। आप लोग प्लीज़ मेरे इस वीडियो को पूरा देखिए, सपोर्ट कीजिए। आगे भी मैं अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस ऐसे ही वीडियो के माध्यम से आप लोगों से शेयर करती रहूंगी। मैं भी बढ़ूंगी और आप लोग भी बढ़िए मेरे साथ में। ठीक है, तो शॉर्ट्स बनाइए और जल्दी से सब्सक्राइबर गेन करिए, लंबे वीडियो बनाइए, जो कि आपको बहुत जल्दी से सस्पेंस क्रिएट करके आपको बहुत जल्दी वॉच our आपका पूरा हो जाए और बहुत ही जल्द से जल्द दो से तीन महीने में आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए। और आपका जब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा फिर आपको गूगल एडसेंस आएगा, फिर आपकी अर्निंग शुरू हो जाएगी।
Thank you so much. और कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा। Bye bye.